पूरक आहार खिलाने के सामाने दिशा निर्देश पर बने spoken tutorial में आपका स्वागत है। इस tutorial में हम सीखेंगे 6 महीने के शिशु को पूरक आहार खिलाने की जरूरत के बारे में और 6 महीने से 24 महीने के शिशुों को पूरक आहर खिलाने की दिशा निर देश के बारे में आएये शुरू करते हैं शिशु को जनम से लेकर 6 महीने तक सिरफ मा का दूधी पिलाना चाहिए छे महीने की उमर का मतलब छटे महीने की शुरुआत नहीं है इसका मतलब है कि शिशू छे महीने पूरे कर चुका है और सात्वा महीना शुरू हो गया है इस उमर में केवल मा का दूद शिशू के लिए काफी नहीं होता इसलिए स्तनपान के साथ साथ शिशु को घर का बना हुआ पोशक आहार भी देना शुरू करना चाहिए इसी आहार को हम पूरक आहार कहते हैं 6 महिने से 24 महिने की उमर के शिशुओं को पूरक आहार खिलाना जरूरी है पूरक आहार शिशु के लंबा, स्वस्थ और बुद्धिमान होने में महत्वपून भूमी का निभाता है ये जरूरी है कि शिशु के 6 महिने पूरे होते ही उसको पूरक आहार देने की शुरूआत कर देनी चाहिए नहीं तो शिशु की वृद्धी और विकास पूरी तरह से नहीं हो पाएगा ऐसा भी हो सकता है कि शिशु बाद में घर का बना हुआ खाना खाने से इनकार कर दे याद रखें पूरक आहार स्थन पान का सहयोग करता है इसलिए शिशु के दो साल की उमर होने तक मा को उसे स्थन पान कराना चाहिए अलग-अलग तरीके का पूरक आहार उसका गाड़ापन और उसकी मात्रा शिशु की उमर के अनुसार बदलती रहती है शिशू की हर आयू के लिए अलग-अलग तरह का पूरक आहार सुझाया गया है इन पर इसी श्रिंकला के एक अन्य टुटॉरियल में विस्तार से बताया गया है आईए अब हर उमर के शिशू के लिए पूरक आहार खिलाने के जरूरी दिशानिर्देश पर बात करते हैं शिशू को पहली बार जब कोई नया खाना दे तो उसे सिरफ वही खाने को दे उस खाने को बाकी के खानों के साथ कुछ वक्त के बाद मिला कर दे इससे हमें ये पता चलेगा कि शिशु को किस खाने से अलर्जी है। अलग-अलग तरह का खाना खिलाना शिशु के पोशन के लिए बहुत ज़रूरी है। हर चौथे दिन शिशु के आहार में एक नया खाना मिला सकते हैं। पिछले दिये जा रहे खाने के साथ नय खाने का एक चमच खिलाना शुरू करें। फिर धीरे-धीरे हर दिन इसकी मात्रा बढ़ाते जाएं। शिशु के खाने में पोशन से भरपूर सभी आठ खाद्य समूहों के खाने को शामिल करना जरूरी है। पहला और सबसे महत्वपूर्ण खाने का समूह है स्तन पान। इसे बाकी के खाने के समूहों के साथ हर रोज जरूर शामिल करना चाहिए। अनाज, जड़ और कंद दूसरे खाने के समूह है। फलिया, बीज और दाने तीसरा समूह है। चौथा समूह है, दूद से बनी चीजें। मास, मचली और चिकन, पांचवा समूह है। अंडा, छटा समूह है। बिटामिन A से भरपूर, फल और सबजियां, सात्वे समूह है। और आखरी, आठवा समूह है, बाकी के फल और सबजियां। बेतर होगा कि शिशू के खाने में आठों खाद्य समूह का खाना शामिल हो। अगर शिशू के आहार में पांच खाद्य समूह से कम खाना है, तो फिर ये एक समस्या है। इसे जल्दी से जल्दी सुधारा जाना चाहिए। कुछ शिश्यों को मा का दूद नहीं मिल पाता है ऐसे में हर रोज शिशु के आहार में बाकी के साथ समूहों में से खाना जरूर खिलाते रहें साथ ही शिशु को पांसो मिलीलीटर गाय का दूद और दो बर जाधा खाना खिलाना चाहिए शिशु को गाय का दूद पिलाने से पहले दूद को अच्छे से उबाल लेना चाहिए आईए अब देखते हैं कि शिशु के खाने में नए खादे समूह से खाना शामिल करने के बारे में मा के दूद के साथ पहले छे समूहों से पूरक आहार देना शुरू करें छे महिने की उमर पूरी करने के बाद शिशू को ज़ादा पोशक तत्व की जरूरत होती है हालांकि शिशू को शुरुआत में खिलाए जाने वाले खाने की मात्रा कम होती है इसी लिए पोशक तत्वों से भर्पू पहले 6 समूहों के खाने दीए जा सकते हैं इन पांट समुहों के खाने में प्रोटीन और फैट जैसे पोशक तत्व भरपूर होते हैं। ये खाना शिशु की लंबाई और मासपेशियों के विकास में महत्वपूर्ण हैं। अच्छे चर्बी शिशु के दिमाग के विकास के लिए बहुत जरूरी होती है। इन खानों के बाद शिशु को सब्जियां और फल खिलाना शुरू करें। सब्जियां और फल विटामिन और खनिच पदार्थों से भरपूर होते हैं। हालांकि वे पहले छे समूहों की तरह प्रोटीन और फैट से सघंड नहीं होते। इसी लिए इन्हें बाद में शुरू किया जाता है ताकि शिशु का वजन न कम हो और ना ही बढ़ना रुके। साथ ही फल स्वाद में भी मीठे होते हैं। शिशु को मीठा खिलाने से पहले अलग-अलग खाने का स्वाद चखाना जरूरी होता है। अलग-अलगतर है कि स्वाद चखना शिशु को जादा खाना खाने के लिए तयार करता है। ये शिशु को बाद में चुनिंदा खाना खाने की आदत से बचाता है इसलिए फलों को शिशु के आहार में तभी जोड़े जब हर समू के खाने को खिला चुके हूँ अपने इलाके के ताजे और मौसम के हिसाब से मिलने वाले फल शिशु को दिन में एक या दो बार दे फल को शिशु के खाना खाने के बाद मीठा खिलाने में दिया जा सकता है शिशु के रोज के खाने में फलों की प्यूरी नहीं मिलानी चाहिए और इस उमर के शिशूओं के लिए फलों का रस देना भी ठीक नहीं है ना ही घरपर बनाया हुआ फलों का रस और ना ही बाजार में मिलने वाला पैकेट वाला रस याद रखें, शिशू को दो साल का होने तक स्तन पान जारी रखें शिशु को कड़क खाना ना दें ऐसा खाना उसके गले में अटक सकता है साबुद्दाने, अंगूर, चना और कच्चे गाजर ऐसे खाने के उदाहरन है शिशु के लिए स्वच्छता से घर का पका हुआ ताजा खाना ही सबसे अच्छा होता है शिशु का खाना संभाल कर रखना पड़े तो खाने के सुरक्षित रख रखाव पर बना टुटोरियल जरूर देखें शिशु के खाने को स्वच्था से बनाने, खिलाने और उसके रख रखाव पर भी उस टुटोरियल में चर्चा की गई है जादा जानकारी के लिए हमारी वेबसाइट देखें छै महीने के शिशु को खाना खिलाने के साथ उबला हुआ ठंडा पानी पिलाया जा सकता है दिन में दो बार 30 से 60 मिलिलिटर पानी पिलाने की शुरुआत करें पानी की मातरा को गर्मी के मौसम में और शिशु के मांग के हिसाब से बढ़ा सकते हैं मा का दूद और पानी शिशु के लिए सबसे अच्छी पीने की चीज़े हैं लेकिन इन्हें सही समय पर दिया जाना चाहिए खाना खिलाने से पहले शिशु को ना स्तन पान कराएं और ना ही पानी पिलाएं भूक में शिशु के नए खाने को खाने की संभावना जादा होती है शिशु को खाना देने के 20 से 30 मिनट पहले या फिर बाद में स्तन पान कराएं या पानी पिलाएं शिशु की वृद्धी के लिए उसे पर्याप्त पूरक आहार की बहुत जरूरत होती है अब यह टुटोरियल यहीं समाप्त होता है यह स्क्रिप्ट विने कुमार द्वारा अनुवादित है IIT Bombay से मैं बेला टोनी आपसे विदा लेती हूँ हम से जुड़ने के लिए धन्यवाद